आलू के गुन और फाइदे जी हां दोस्तों इसे जानने के लिए इस वीडियो को अंतक जरूर दीखिए आलू में कार्भोहाइडरेट्स, प्रूटीन, फॉस्फरिस, आयोन, क्याल्शिम और विटमीन बरपूर मात्र में होते हैं ये खाने में टेस्टी होता है और साथी हमारे हेल्थ और सुंदर्था में भी हेल्प करता है यदि आप दोसे दिन आलू बॉयल करके चिलके साथ काएंगे तो एक संपूर्ण अहर होत जाएगा अब हम जानेंगे आलू के फाइदे आलू हमारे डेजेस्टिस सिस्टम को बहुत ही फाइदेमंद है पेट में दर्थ हो तो आलू का रस पीने से कुछ ही मिनिटों में दर्थ कम हो जाता है कटी टकार आ रहा है तो बुना हुआ आलू नमक और काली मिर्च डाल के खाने से बहुत अराम मिलीगा आलू कॉंस्टिपेशन को भी दूर करता है आलू हमारे हार्ट के लिए भी बहुत यूसफुल है आलू का सेवन करने से ब्लड वेजल्स लंबी आयू तक लचकदार बनी रहता है आलू, हार्ट टाक, ट्यूमर, कैंसर जैसे बड़ी बिमारियों से भी हमें बचाता है अगर आपका कॉलेस्टरॉल बढ़ गया है तो रोजाना एक कप आलू का रस पीचिए और कुछ ही दिनों में आपका कॉलेस्टरॉल कम हो जाएगा आलू, वेट गिन और वेट लॉस दोनों में फायदमन होता है अगर आप बहुत दुबले हैं और अपना वजन बढ़ाना चाते हैं तो रोजाना आलू का सीविन कीजिए लेकिन अगर आप मोटापे से परिशान है तो आलू मत खाईए बलकी सुबह और शाम आलू का रस पीजिए किद्नी का कोई भी प्रॉबलम हो तो आलू का रस पीना बहुत ही फायदमन होता है आलू स्वेलिंग को दूर करने में भी लाबदायक है अट्राइटिस में आलू खो बून कर खाने से फायदा होता है चोट लगने पर कभी कभी स्किन नीले पड़ जाते है ऐसे अवस्ता में नीले पड़े स्किन पर आलू गीस कर लगाने से फायदा होता है बॉल्ड आलू को शहद में मिक्स करकर पिलाने से बच्चों का शारीरिक फिकास अच्छा होता है और वुडों का कमजोरी भी दूर हो जाता है आलू हमारे स्किन के लिए भी बहुत वायदेमंद होती है स्किन को संबर्न हो गया या जल गया है या वरिंकल्स हो गया है तो कच्चे आलू का रस निकाल कर उस पे लगा लीजिए आलू एक नैट्रल ब्लीज का काम करता है तो पर रोज आलू का रस लगाने से आपका तोचर निकर जाएगा आलू का रस बालों पर लगाने से हैरफॉल कम हो जाता है आलू का न्यूट्रिशन आलू के चिलके में भी पाये जाते है बॉल्ड आलो का पानी को बालों को रिंस करने के लिए युश किया जाता है यह एक नैच्रल कंडिशनर की धरख काम करता है तो दोस्तो यह थी हमारे आज के वीडियो उम्हीद करते हैं कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में नाए टॉपिक ये साथ तब तक के लिए स्वस्त रहे, मस्त रहे, कुछ रहे और अपना ख्याल रहे तनीवान